असलाम लेकूं वेलकम बैक टू माई चैनल कुकिंग विच्छाइदा समर कैसे हैं आप सब आज हम बनाएंगे तिका सेंट्विचेज और यह बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है उसके लिए मुझे यहां पर मैंने लियावा है थ्री टेबले स्पून दही और वन टी स्पून यहां पर मैं एड़ करूंगी गरलिक पेस्ट और यहां पर दो लेमन का जूस और यह है मेरे पास तिका मसाला वन टेबले स्पून और वन टेबले स्पून मैं एड़ करूंगी पिसा हुआ गरम मसाला पाउडर और हाफ टी स्पून मैं एड़ करूंगी सॉल्ट नमक का हम यूज चीजों को अच्छी तरह मिला के एक अच्छा सम बैटर बना लेंगे और इसके अंदर हम चिकिन को डाल और मेरिनेट करके लख देंगे एक घंटे के लिए ये देखे देगे हो गया अच्छी तरह मिक्स और वन टीसपुन ब्लैड पैपर पाउडर और वन की स्पुन मैं एट करूंगी रेड चिली पाउडर और सारी चीजों को हम अच्छी तरह मिक्स करके और इसमें हम जब को यहां पर चिकन का एक ब्रेस्ट पीस मैंने एड़ करके और अच्छी तरह इसकी मेरिनेशन कर दी और एक घंटे के लिए मैंसे फ्रिज में रख दूँगी और इसके बाद हम आगे का काम करेंगे यह देखें यह अच्छी तरह हो गया है मिक्स चले जी अब मैंसको रख अच्छा जी यहां पर चिकन हमारी मेरिनेट हो गई बहुत अच्छी तरह से और यहां पर एक बरतन की अंदर मैंने वन टेबले स्पून आइड किया और अब मैं इसमें चिकन एड़ कर दूँगी जो हमने मेरिनेट करके रखी थी और यह अपने ही पानी में पकेगी और द और आज की हमारी रेसिपी कंप्लीट हो रही है चिकन तिकका सेंडवीचिस और आपने इसको जरूर ट्राय करना है यह बहुत ही यूनिक फ्लेवर के साथ और बहुत ही टेस्टी बनेंगे यह चैले जी आप यहां पर चेक करें के चिकन का पानी काफी हद तक द्राय हो चुका है लेकिन अभी भी मैं इसको एक से दो मिनट के लिए पकाऊंगी और मैं इसको बिल्कुल ड्राय कर दूँगी चैले जी यह हो गया बस मैं इसको अभी निकालके फिर हम सेंडवीच बनाने चैलें जी यहां पर हम चिकन तिका सेंडवीच को कम्प्लीट करेंगे और यहां पर मेरे पास है दो स्लाइसी और मैंने के कॉर्नर कट कर लिए और इसके ओपर मैंने मैउनिज लगाया और इसके ओपर मैंने लगाया चिली गार्लिक सॉस और अब हम इसके ओपर चिकन तिका रखेंगे और सेंड़िच को करेंगे मज़दार सा कमप्लीट चलें जी ये हो गया और उपर से हम डालेंगे एक टिमेटो का स्लाइस और कुछ स्लाइस हम डालेंगे क्योकंबर के जो आपको पसंद है उसके बाद हम इसको इस तरह करके और कटिंग करके हमारा सेंड़िच हो गएगा रेडी यहां पर सेंड़िच को हमने कट कर लिया और हमारा चिकिन तिका सेंड़िच हो चुका है बिलकुल रेडी और अब हम इसको डिश में निकाल लेंगे और आपको इसका फाइनल लुक दिखाएंगे झाल झाल